Hello students, SV ACADEMY RAWLA के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर ऑनलाइन क्लासेस में आपका बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि हम कक्षा ग्यारह बारह की अनिवार्य हिंदी पुस्तक सृजन को पढ़ रहे थे और उसके दौरान जैसा कि हम पढ़ रहे थे कक्षा बारह की अनिवार्य हिंदी पुस्तक सृजन का गद्य खंड जो कि हमारा पूर्ण हो गया था, तो आज हम सृजन बुक के काव्यखंड को शुरू करेंगे। काव्यखंड का पहला लेसन पढ़ेंगे जिसका नाम है सन्तवाणी, यानी कि संतों की वाणी। और उसके अंदर तीन कवि हैं, कबीर, तुलसी और कृपाराम खिड़िया। तो सर्वप्रथम हम पढ़ेंगे संत कबीर के बारे में कि किस प्रकार से वो हिंदी साहित्य के महान कवि है, ज्ञानाश्रयी शाखा के, और किस प्रकार से उन्होंने हिंदी के अंदर एक महान स्थान हासिल किया है, हिंदी के अंदर उसका किस प्रकार से बहुत अधिक महत्व है। तो सर्वप्रथम हम बात करेंगे उनकी जन्म और मृत्यु के बारे में। सर्वप्रथम हम बात करेंगे उनके जन्म और मृत्यु के बारे में। जन्म उनका तेरह सौ अठानवे ईस्वी में और मृत्यु पंद्रह सौ अठारह में। तो ज्ञानाश्रयी शाखा की ये प्रतिनिधि यानी मुख्य कवि रहे हैं। और कवि होने के साथ साथ ये महान समाज सुधारक भी हुए।
तो ये ज्ञानाश्रयी शाखा के निर्गुण भक्ति शाखा के कवियों में कबीरदास को अग्रगण्य माना जा, माना जाता है। संत कवि के रूप में भी इन्हें जाना जाता है। वैसे इनके वास्तविक माता पिता का कोई पता नहीं है। एक जुलाहा परिवार में इनका पालन पोषण हुआ और स्वामी रामानंद के बारह शिष्यों में कबीर की गणना सर्वप्रथम की जाती है। यानी कि स्वामी रामानंद के जो बारह शिष्य थे, अर्थात इनका गुरु स्वामी रामानंद थे। और ये निर्गुण और निराकार एक ही ईश्वर के उपासक थे। कबीर की रचनाओं में, इनके काव्य में इन्होंने बाह्य आडंबरों, अंधविश्वासों, जातिगत विभेदों हैं, जो जातिगत भेदभाव हैं, उनका इन्होंने बहुत ही खुलकर विरोध किया है। अर्थात समाज की उन्नति में इन चीज़ों को इन्होंने बाधक माना है। तो ऐसे ये भी कहा जाता है कि कबीर अनपढ़ थे और उनके बारे में एक दोहा भी प्रचलित है, एक कहावत भी है कि मसी कागद छुओ नहीं, कलम गही न हाथ। मसी का मतलब होता है स्याही और कागद का मतलब कागज़, यानी कि मसी और कागद, यानी कि स्याही और कागज़ को उन्होंने कभी छुआ ही नहीं और कलम गही न हाथ, और कलम को कभी इन्होंने हाथ में लेकर ही नहीं देखा। तो इनके उपदेशों का जो संकलन है, इनके शिष्य धर्मदास ने किया था। तो बड़े ही स्पॉट बयानी वाले व्यक्तित्व वाले व्यक्ति थे ये, यानी कि कहने में किसी बात को कोई गुरेज नहीं था। और विशेषकर हिंदू और मुसलमानों में जो रोज़ाना झगड़े होते थे, उसके लिए भी इन्होंने उनका विरोध किया था कि ईश्वर एक है और यूँ ही आप अल्लाह और राम राम के नाम पे रोज़ाना झगड़े करते हो।
और ये साधु स्वभाव के थे, इसीलिए इनकी जो भाषा है वो सदुकड़ी भाषा यानी कि साधुओं वाली भाषा का इन्होंने प्रयोग किया है। और इनकी रचनाओं का संकलन बीजक नामक ग्रंथ में किया गया है, जिसको तीन भागों में बांटा गया है, साखी शब्द और रमैनी। साखी शब्द और रमैनी यानी कि ये साखियाँ हैं, शब्द हैं, और रमैनी का मतलब है रामायण से संबंधित। तो और परिचय इसके बारे में करते हैं। तो हिंदी साहित्य की ज्ञानाश्रयी शाखा के प्रतिनिधि कवि कबीर भक्ति काल के महान समाज सुधारक थे। उन्होंने समाज में व्यापक छुआछूत यानी कि छूत अछूत की भावना थी, जो धार्मिक आडंबर, धर्म के नाम पे जो विभिन्न हम आडंबर करते हैं, ढोंग करते हैं, ऊंच नीच और बहुदेववाद। बहुदेववाद का मतलब है यानी कि देवताओं की संख्या बहुत ज़्यादा होना, तो इन सब चीज़ों का उन्होंने कड़ा विरोध किया। इनका कड़ा विरोध किया और आत्मवत सर्वभूतेषु यानी कि अपनी आत्मा के अंदर सब कुछ है, यानी कि अपने में सब कुछ है, इन मूल्यों को उन्होंने स्थापित किया या स्थापित करने का प्रयास किया और वो काफ़ी हद तक इसमें सफल भी हुए। तो यानी कि समाज को सुधारने के लिए उन्होंने बहुत ज़्यादा प्रयास किए। समाज के अंदर जो व्यापक बुराइयां थी, जैसे छुआछूत है, धार्मिक आडंबर है, ऊंच नीच है, जाति के आधार पर ऊंच नीच का भेदभाव है, बहुदेववाद का कड़ा विरोध करते हुए आत्मवत सर्वभूतेषु के मूल्यों को उन्होंने स्थापित किया। कबीर की प्रतिभा में अबाध गति व तेज था, यानी कि बहुत ही प्रतिभाशाली थे। उन्हें पहले समाज सुधारक और बाद में कवि कहा जाता है। तो ऐसा भी कहा जाता है कि वो समाज सुधारक पहले थे, समाज सुधारक पहले थे और कवि बाद में। तो यानी कि समाज को सुधारने के लिए उन्होंने बहुत सारे प्रयास किए अपने काव्य के माध्यम से, अपनी रचनाओं के माध्यम से। तो आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने यानी कि जिन्होंने हिंदी साहित्य में एक बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान दिया है और उन्हीं के नाम पे द्विवेदी एक युग भी है। तो उन्होंने कबीर को वाणी का डिक्टेटर कहा है। कवि ने अपनी सपाट बयानी सपाट बयानी का मतलब है स्पष्ट कहना एवं तटस्थता से समाज सुधार के लिए जो उपदेश दिए, उनका संकलन उनके शिष्य धर्मदास ने किया। तो इसी से स्पष्ट होता है कि वो अनपढ़ थे। तो उनकी जितनी भी रचनाओं का संकलन है, वो उनके शिष्य धर्मदास ने किया, यानी कि उनको कलमबद्ध उन्होंने किया या करने का प्रयास किया। आगे है कबीर की रचनाओं के संकलन को बीजक कहा जाता है। कबीर की जो रचनाएँ हैं, उनका जो संकलन है, उसको बीजक कहा जाता है, बीजक के नाम से जाना जाता है। और बीजक के तीन भाग हैं, साखी, शब्द और रामायणी। साखियाँ यानी कि कोई कहानियों से संबंधित शब्द हैं और रामायणी रामायण से संबंधित। तो संत काव्य परंपरा में उनका काव्य, जो संत काव्य परंपरा है, उनके अनुसार जो उनका काव्य है, हिंदी साहित्य की अमूल्य निधि है। यानी कि हिंदी साहित्य को पढ़ते हैं तो हम कबीर को ज़रूर ही पढ़ते हैं। तो कहने का अभिप्राय ये है कि संत काव्य परंपरा में जो उनका ये काव्य है तो हिंदी साहित्य की एक अमूल्य निधि है, एक भंडार है, एक कोष है, यानी कि एक खजाना है। तो आगे है पाठ्य पुस्तक के अंदर जो कि हम पढ़ेंगे। पाठ्य पुस्तक में चयनित कबीर के दोहे सदाचार एवं श्रेष्ठ मूल्यों को अपनाने की प्रेरणा देते हैं। सदाचार का मतलब होता है सत प्लस आचार, यानी कि सत, सच्चा आचरण करना, सत्य रूपी आचरण करना, श्रेष्ठ जीवन, जो जीवन के श्रेष्ठ मूल्य हैं, सर्वश्रेष्ठ मूल्य हैं, उनको अपनाने की प्रेरणा देते हैं। तो यानी कि जो जीवन में श्रेष्ठ मूल्य हैं, जो जीवन में श्रेष्ठ हो, उसी को हमें अपनाना चाहिए, यानी कि अच्छाइयों को ग्रहण करना चाहिए और बुराइयों का क्या करना चाहिए, त्याग करना चाहिए। और जीवन में त्याग की महत्ता है, कहने का आशय ये है कि अगर हमें ईश्वर ने बहुत कुछ दिया है, धन धान्य दिया है, तो उसका भी हमें त्याग करना चाहिए। लोगों की हित के लिए, लोगों की भलाई के लिए उसका प्रयोग ज़्यादा से ज़्यादा करना चाहिए।
फिर आगे कह रहे हैं, मानव को हंस की तरह नीर क्षीर विवेक रखना चाहिए। तो हंस के बारे में ऐसी मान्यता है कि हंस एक ऐसा पक्षी है जो दूध में मिले हुए पानी को अलग कर सकता है। नीर का मतलब दूध, नीर का मतलब पानी है और क्षीर का मतलब दूध है। यानी कि दूध में अगर पानी मिला हुआ है तो हंस एक ऐसा पक्षी है कि वो सिर्फ दूध दूध को ग्रहण कर लेता है और पानी पानी को छोड़ देता है। तो मनुष्य में ऐसी विवेक क्षमता होनी चाहिए, यानी कि उसको अच्छे और बुरे की पहचान करने वाला होना चाहिए। यानी कि नीर क्षीर के माध्यम से कवि कबीर ने समझाने का प्रयास किया है, मनुष्य को विवेकशील होना चाहिए। अभिमान त्यागने में सार है, यानी कि अभिमान यानी कि गर्व की भावना है, जो दर्प की भावना है, घमंड की भावना है, उसी को त्यागने में सार है, उसी को त्यागने में जीवन का महत्व है। साधु की पहचान जाति से नहीं उसके ज्ञान से होती है। जो सज्जन लोग होते हैं, जो विद्वान लोग होते हैं, सच्चे लोग होते हैं, साधु लोग होते हैं, तो उनकी पहचान उनकी जाति से नहीं उनके ज्ञान से होती है। तो हमें उनसे उनकी जाति नहीं पूछकर उनसे ज्ञान ग्रहण करना चाहिए, अर्थात जो अच्छी बातें हैं, जो जीवन के लिए अच्छी है, जो जीवन को सार्थक बनाती है, जीवन को ऊंचाइयों की ओर अग्रसर करती है, उस प्रकार को ज्ञान हमें उनसे प्राप्त करना चाहिए। आगे है सत्संगति सार्थक होती है। सत्संगति का मतलब है सत्य की संगति करना, सच्चे लोगों की संगति करना, सत्यता की संगति करना, ये सार्थक होती है, इसके परिणाम अच्छे होते हैं। और दुराशा, बुरी आशा, दो प्लस आशा यानी कि बुरी आशा सर्पिणी के समान घातक होती है। नागिन के समान, सांपिन के समान यानी कि सर्पिणी के समान घातक होती है, बड़ी ही खतरनाक होती है। तो हमें जो हमारी दुराशाएँ हैं उनका हमें नाश करना चाहिए, उनको नष्ट करना चाहिए। हमें कभी भी दुराशा अपने मन में या हीन भावना कभी भी अपने मन में नहीं लेके आनी चाहिए। तो कहा है कि जो दुराशा है वो सर्पणी के समान घातक होती है। आगे है वाणी में कोयल सी मिठास होनी चाहिए। जिस प्रकार कोयल और कौए दोनों एक जैसे हैं, परंतु वो वाणी के माध्यम से एक ही शक्ल के दो प्राणियों को लोग एक को चाहते हैं और एक को नहीं चाहते हैं। तो कहने का मतलब है कि वाणी में मिठास होनी चाहिए, अर्थात ऐसी वाणी बोलनी चाहिए कि जो दूसरों को अच्छी लगे, और जो वाणी दूसरों को अच्छी लगेगी तो वो स्वयं को भी अच्छी लगेगी, उससे आत्मसंतुष्टि होगी। तो ये जो सार रूप है ये इनके दोहों का महत्व है। तो ये था कबीर का परिचय। तो कबीर के परिचय में इन्होंने सदुकड़ी भाषा का, यानी कि घुमक्कड़ प्रवृत्ति के थे और साधुओं वाली भाषा का इन्होंने प्रयोग किया है। तो ऐसा भी कहा जाता है कि कबीर का लालन पालन एक निसंतान संपत्ति नीरू और नीमा ने किया था और और वो बिल्कुल अनपढ़ थे। आध्यात्मिक चिंतन और निर्गुण भक्ति से उनमें आत्मज्ञान का विकास हुआ था। तो आज के लिए स्टूडेंट्स इतना ही। कल हम पढ़ेंगे इनके दोहों को और उनका अर्थ जानने का प्रयास करेंगे। तो आज के लिए स्टूडेंट्स इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।